इस बोर्ड पे इतने सारे लोगों का नाम लिखा हुआ है, सब लोग आए गए, आ, आपके बारे में पता चला कि पैर में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो फिर आपको क्या लगा ऐसा कि लगा कि चेंज करना चाहिए?
ईश्वर इतनी शक्ति देना कि जो नहीं कर सकते नहीं संभव मत कराओ, लेकिन जो कर सकते उस पर शक्ति दो कि मैं कर सकूं, और ये मुझे क्षमता देना कि मैं दोनों के डिफरेंस समझ सकूं, कौन कर सकूं कौन ना कर सकूं।
अभी हम उस कॉलेज में हैं जहां से हमने खुद पढ़ाई की थी। आज वर्षों बाद इस कॉलेज में जब दोबारा आए तो कॉलेज जो है पहचान में नहीं आ रहा था। बहुत कुछ परिवर्तन हुआ और कॉलेज जो है बहुत खूबसूरत दिखने लगा। जानकारी के लिए बता दें कि जिस वक्त हमने पढ़ाई की थी उस वक्त कॉलेज की स्थिति उतनी बेहतर नहीं थी। आ, जब हम हमने सोचा कि जब कॉलेज का इतना रंगत चेंज हो गया है तो चल के सर से बात करना चाहिए, प्रिंसिपल सर से बात करना चाहिए और जानना चाहिए कि आखिर आज तक यहाँ पे इतने जो है प्रिंसिपल सर आए, अलग-अलग प्रोफेसर आए, उन लोगों ने कॉलेज के बारे में नहीं सोचा, इनको क्या ज़रूरत पड़ी थी कि कॉलेज को जो है चेंज करने लग गई है। अब अपना परिचय दे देते हैं। नमस्कार, मेरा नाम राकेश है और आप Prayas News पे ये वीडियो देख रहे होंगे। हम जिस कॉलेज में है उस कॉलेज का नाम M.D. College Naubatpur है और अब आगे जो है इस कॉलेज के बारे में जानेंगे सर से। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। आ, बहुत कुछ परिवर्तन हुआ है इस कॉलेज में, आ, क्या सोच रहा आपका सर कि आ, जो है लगा कि परिवर्तन होना चाहिए इस कॉलेज में?
देखिए, प्राचार्य के रूप में प्राचार्य के ड्यूटी को निर्वहन करने में सोच तो कोई सवाल ही नहीं है, सब प्रश्न उठता ही नहीं है। एक सही प्राचार्य को महाविद्यालय के सर्वांगीण विकास के लिए क्या-क्या करना चाहिए, मेरे दिमाग में बहुत दिनों से, मैं इसके पहले आरा में ब्रह्मर्षि कॉलेज में था, उससे पहले एक साल के लिए डेहरी अनसोन कॉलेज में था, वहाँ भी मैंने कुछ कार्य किया, लेकिन जितना स्कोप इस महाविद्यालय में करने को था मुझे लगा कि शायद हुआ नहीं है। मैं अपने पूर्व प्राचार्यों के बारे में कुछ कहना नहीं चाहूँगा, अध्यक्षता होगी, लेकिन इतना जरूर जानते हैं कि सबों का कुछ न कुछ श्रम रहा है। मैं जब यहाँ योगदान देने आया तो बिल्कुल कॉलेज वीरान था। अंदर से मैं सोच रहा था कि मैं कहाँ आ गया, चूँकि मैं patliputra university का वरीय कमीशन प्रिंसिपल हूँ, लेकिन यही सोच के मैंने मान लिया कि ईश्वर ने मुझे भेजा है यहाँ कुछ करने के लिए। और ये जो बाहर आपने पुष्पवाटिका देखा, मालती विहारी पुष्पवाटिका, वहाँ एक हरसिंगार का पेड़ है। मैं वहीं बैठा, जाड़ा के दिन था, बैठ गया। और कहने में कोई संकोच नहीं है कि एक जानवर आया, यानी कुत्ता बेचारा बड़े आराम से मेरे पैर को छुआ, बैठा वहाँ धूप में। और यहाँ एक चपरासी थे, वरीय जो रिटायर कर गए, उनको मैंने योगदान दिया, बैंक में जाके चला गया। कुछ दिनों तो अफसोस लगा जरूर, चूँकि मैं बहुत सीनियर प्रोफेसर हूँ। अब प्रोफेसर भी मैं 2000 में बन गया, उससे अच्छे से परमिशन। चलिए, कार चलता गया। पहला जो अनुभव मेरा हुआ कि पैसा, अच्छा, रूसा और यूजीसी का पिछले 8 साल से एक पैसा भी नहीं मिला। 2 वर्ष पूर्व केवल लैब के लिए बिहार सरकार ने 2 लाख रुपया दिया था लाइब्रेरी के, जो मैंने लगा दिया।
एक बात मैं जोश से कहूँगा कि कैसे हुआ, तो मैं यही कहूँगा कि जब नदी पर बांध लगा दिया गया, पानी जमा होने लगा। एक शब्द में सारी बातों को मैंने सारा आपको दे दी और वही हुआ। जब पता लगा कि पैंतीस चालीस किलो जलेबी बढ़ता था और केवल पाँच किलो सात किलो में ही हो गया। इसी से आप सारे बातों को समझ जाएंगे और मैंने वही किया। दूसरी बात, मैंने सभी स्टाफ को कहा कि देखिए आप लोग ईमानदारी से काम कीजिए। नामांकन में बड़ी परेशानी होती थी, बच्चे बहुत परेशान थे। उस वक्त लगता है कि नौ सौ केवल बच्चे थे, लड़के लड़कियां, और आज के डेट में मैं कोई अपनी तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, लगभग चार हज़ार बच्चे हैं, लड़कियाँ ज़्यादा हैं। और सर्वांगीण विकास के लिए मैं निरंतर प्रयासरत था कि कैसे बच्चों को डिबेट में, म्यूज़िक में, गाना में, सारे उससे आदमी की पर्सनालिटी डेवलपमेंट होती है। चूँकि मैं खुद भी इस क्षेत्र का रहा हूँ, चलने लगा, ईश्वर ईश्वर ने मदद किया। और यहाँ के लोकल जो भी हैं, मैं उनका धन्यवाद जरूर देना चाहूँगा कि उन्होंने कहीं प्रश्न नहीं लगाया। मैंने फीस भी बढ़ाया। आज हमारे पास आठ आर ओ है, उस दिन एक आर ओ, एक आर ओ चौबीस, बारहों महीना चौबीस घंटा ठंडा पानी मिलता है, बाहर में आप जाके देख लीजिए। और ये रिपोर्ट है कि कैमरा में कि ठंडे पानी यहाँ से बाहर जाता है बड़े बड़े ड्रम में। जिस विद्यालय में, महाविद्यालय में लड़कियों के लिए शौच नहीं हो, इससे बड़ा दुर्भाग्य कुछ नहीं हो सकता है।
मैंने इसीलिए कहा था शुरुआत में कि जिस वक्त हम यहाँ के स्टूडेंट थे उस समय स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी। सर बता रहे हैं कि लड़कियों के लिए शौच तक नहीं थी, ये बात बिल्कुल सत्य है, उस वक्त नहीं थी। अ, क्लास भी नहीं चलता था सर उस वक्त। अभी क्या स्थिति है?
उसका दो कारण था। एक तो सपोज कि ये दो ही बच्चे हैं, चार ही टीचर हैं। आज भी हमारे यहाँ पर सामने बैठे हुए ऋषिकेश जी हमारे केमिस्ट्री के हैं, जे एन यू के प्रोडक्ट हैं, जूलॉजी के बच्चे जब योगदान दिया तो केवल दो शिक्षक, एक रामराज यादव थे जो इंचार्ज में थे, बच्चे नहीं आए। लेकिन फिर मैंने देखा कि बच्चों को केवल अगर महाविद्यालय सिर्फ पढ़ाने के लिए बुलाया जाएगा तो वो नहीं आएंगे। बच्चों की मानसिकता बढ़ाने के लिए उनकी पर्सनल डेवलपमेंट मैंने डिबेट ऑर्गेनाइज़ किया, मैंने कल्चर प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया। और पहला वर्ष यानी दो हज़ार सोलह के जनवरी में कुछ कार्यक्रम हुए, फरवरी में पहला बता रहे हैं रविदास जयंती हुई, कार्यक्रम हुए, मार्च में बिहार दिवस मनाया गया, तत्कालीन मंत्री अवधेश सिंह, आपके विधायक जो यहाँ के सिद्धार्थ जी, सब लोग आए, परमिंदर जी ने मदद किया। और बच्चों का चातुर्दिक विकास के लिए आवश्यक है कि अलग कार्यक्रम हो, अब हुआ, बच्चे बढ़ने लगे, कार्यक्रम होने लगा। आज भी आप जाके देखेंगे कार्यक्रम के प्रैक्टिस चली। तो ये बहुत ज़रूरी किसी प्राचार्य के लिए कि सिर्फ पढ़ाई पर जोर नहीं दे। उसके बाद मैंने आप जो चारों बगल महाविद्यालय में देखे, नैतिक जो मूल्यों का सबसे गिरावट है, मैं ब्रह्मर्षि कॉलेज कराया हूँ, वहाँ भी एक बार बच्चा अगर कुछ अच्छी बात पढ़ेगा तो उसके मनोमस्तिष्क पर असर जरूर पड़ता है और उसका प्रभाव पड़ा। और सबसे बड़ी बात यह है कि प्राचार्य को उसके लिए अपना नींद हराम करना पड़ता है।
जी बिल्कुल, उस पर भी आएंगे। आ, एक समय ऐसा था, हमारे जो पिताजी हुए या उनके जो हमारे चचा लोग हुए, वो लोग बताते थे कि यहाँ पे मैट्रिक या इंटर का एग्जामिनेशन होता था, बोर्ड एग्जाम होता था। आ, हम लोग जब हम लोगों ने होश संभाला जब से, तब से यहाँ पे उस तरह का कोई एग्जाम वगैरह नहीं होता है। अब आगे क्या उम्मीद किया जा सकता है?
एक धारणा जब बन जाती है, अरे वो कॉलेज वहाँ कुछ नहीं है, तो बनने में देर नहीं लगता है, लेकिन धारणा को समाप्त करके सकारात्मक धारणा देने में समय लगता है। मैंने प्रयास किया, मैंने इंटर काउंसिल भी लिखा कि हमारे यहाँ बहुत बड़ा कैंपस है, बेंच डेस्क अब तो बहुत बन गए हैं, लेकिन अप्रत्यक्ष हमें उसका प्रभाव, मैंने उसका असर ये दिखा कि एक बार यहाँ पर पिछले सितंबर में, अगस्त में आए थे कुलपति और रजिस्ट्रार। उन्होंने जब कैंपस को देखा, जैसे आप आए, उन्होंने पूछा कि आपके यहाँ परीक्षा सेंटर नहीं पड़ता है? हमने कहा नहीं, शिक्षक भी नहीं थे। फिर टीचिंग बाहर से मदद लिया थी, परविंदर ने मदद की, हमारे फैकल्टी रहे हैं। तो उन्होंने मतलब इस बार उन्होंने कहा कि आप बीए पार्ट वन की परीक्षा सेंटर लीजिए। मैं लेने की स्थिति में नहीं था, लेकिन मैं धन्यवाद दूंगा हमारे कंट्रोलर साहब चाहे और शिक्षक सपोर्ट किए, और पहली बार संभवतः अट्ठाईस साल के बाद सेंटर पड़ा सितंबर में पार्ट वन पार्ट थ्री का। लेकिन पार्ट थ्री का सेंटर हमने इसलिए इनकार कर दिया कि मेरे पास मैन पावर की कमी थी, और हम वो नहीं कर सकते हैं कि अगर उसके कमरे की संख्या शिक्षकों की अगर इन्विजिलेटर की पाँच है तो वहाँ हम दो दें इसमें। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि अगर सरकार चाहेगी तो आज भी इंटर और मैट्रिक का सेंटर यहाँ पड़ सकता है, क्योंकि प्रशासन के मामले में यहाँ जीरो टॉलरेंस है करप्शन का। और परविंदर जी ने खुद देखा है परीक्षा, कुछ से परेशानी हुई कुछ तत्वों के द्वारा कि नहीं नहीं फ्री कीजिए, वो कीजिए, वो कीजिए। हाँ, आई I T NEET का सेंटर लास्ट से पड़ा। अब उसके बारे में मैं कहूँगा क्या, फुल पेमेंट मैंने दिया, और इसका प्रभाव यह कि कुछ महाविद्यालय में लोगों को मजबूरी में फुल फुल पेमेंट अगल बगल में ही विद्यालय में देना पड़ा। जब चर्चा हुई कि इतना मिला है, लोन दिया, अच्छा लगा, लेकिन दोबारा सेंटर नहीं दिया।
अच्छा, तो भविष्य में उम्मीद किया जा सकता है?
डेफिनेट, उसका मैं आपके माध्यम से बताना चाहूँगा कि ये अब लोग जाने कि नौबतपुर कॉलेज वो नहीं है जब आप पढ़ते थे। हर कुछ यहाँ पर है, इंक्लूडिंग जैसा आपने कहा कि सीटिंग अरेंजमेंट करके एक हज़ार का है सोशल डिस्टेंसिंग में, और आपने खुद इस बात को स्वीकार किया कि शौचालय नहीं था। आज के डेट में हमारे यहाँ गवर्नर का अप्रिसिएशन लेटर भी है, चौदह शौचालय लड़कियों का और सोलह शौचालय लड़कों का, और अभी चार और बन रहे हैं। और उसकी प्रेरणा और कैसे मैंने बता दूं, एक बार मैं कॉलेज में राउंड दे रहा था, फिजिक्स डिपार्टमेंट के पीछे राउंड देने गया, देखा पीछे से दो बच्चियां निकली। प्राचार्य हूँ, मुझे शक हुआ क्या कारण है पीछे से बच्चियां निकलने, मैंने बुलाया, बहुत पूछा, उसने नहीं बताया। फिर मैंने देखा कि भाई पीछे कोई बच्चे तो नहीं हैं, नहीं थे। फिर मैंने अपने महिला शिक्षिका को कहा कि आप देखिए क्या बात है, एक संकोच कर रही है। तो पता लगा कि वो एक्चुअली उसी काम के लिए गई थी पीछे में। तब मैंने कहा कि मुझे चेयर पर नहीं रहना चाहिए।
बाथरूम थे लेकिन उस डिपार्टमेंट नहीं था, तो मैंने टोटल सब जगह मिला के, और आप घूम जाइए शौचालय आपको अभी साफ मिलेगा। शौचालय में पानी तो सोलह आप कॉमन रूम लड़कियों के बनवा दिया, रिक्रिएशन रूम वहाँ डे केयर सेंटर मेरा बहुत अच्छा है। तो जब देखा तो लड़कियों की संख्या आती तो मुझे लग रहा है कि पचास से पचपन परसेंट लड़कियाँ हैं, और स्पोर्ट्स में, कल्चर एक्टिविटी में लड़कियाँ बहुत आगे हैं।
सर, अब एक जो है सवाल ये होगा कि इस बोर्ड पे इतने सारे लोगों का नाम लिखा हुआ है, सब लोग आए गए, आ, आपके बारे में पता चला कि पैर में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो फिर आपको क्या लगा ऐसा कि लगा कि चेंज करना चाहिए? आप भी आराम से आते, पेमेंट उठा के चले जाते।
देखिए, हमारे सब बुजुर्ग लोग हैं, मैं कुछ कहना नहीं चाहूँ, धृष्टता होगी, और उसमें से कुछ लोगों का मुझे अभी भी प्यार मिल रहा है। इतना ज़रूर है, किसी काम के लिए मुझे एक कलाम साहब की पंक्ति याद आती है, सपना वो नहीं जो सपना में, नींद में आती है, सपना वो जो नींद नहीं आने देती है। और यही कारण है कि मैं रात में भी, मेरे मित्र बोलते हैं कभी साथ में कि तुम रात में क्या कॉलेज के बारे में बोलते रहते हो, ये हकीकत है, मैं नहीं कर रहा। आज फंक्शन है, चार दिन से हमारी पूरी साउंड स्लीप नहीं हुई है, मेरे न्यूरो प्रॉब्लम है। एक एक आइटम, अब एक डॉक्यूमेंट्री बन रही है, बन चुका है, कल आप देखें, मैंने उसको टेस्ट कर लिया। जब डॉक्यूमेंट्री का पेन ड्राइव आया रात में नौ बजे, मैंने ग्यारह बजे उसको साढ़े दस बजे देखना शुरू किया, देखा ब्लड आ रहा है, वो एच डी पर नहीं था। मैंने ग्यारह बजे उस फोटोग्राफर को उठाया, मैंने कहा बिगड़ना मत, ऐसा ऐसा है, मुझे कल चाहिए। मॉर्निंग में दस बजे उसका एच डी में ला करके घर पर दिखा दिया, तब हमें आए कॉलेज, वो कंप्लीट हो गया है, कल आप देखेंगे उसको। तो कोई सोचना चाहिए किसी काम के लिए। अब मुझे एक बार जब मैं आरा में ज्वाइन किया था ब्रह्मर्षि कॉलेज में, तो तत्कालीन कुलपति ने कहा था कि कन्हैया जी बहुत नज़दीक थे, महाविद्यालय में कोई काम कराइएगा तो ये सोच के कराइएगा कि आप अपने घर में कर रहे हैं, तब कोई सब दिक्कत नहीं होगी। और वही मैं करता हूँ।
सर, आप नौबतपुर के नहीं रहते हुए भी नौबतपुर के कॉलेज के लिए इतना कर रहे हैं, नौबतपुर के लोगों से क्या आप जो है कहना चाहिएगा?
बस यही चाहेंगे कि शुभकामना दें, आशीर्वाद दें, और इतना ज़रूर कहेंगे, आज मैं कल अपने भाषण में कुलपति को बताऊंगा, और आप इसको प्रयास करें कि नौबतपुर के बच्चों में टैलेंट बहुत है। मैंने देखा है इनके यहाँ एक बार हम गए थे एड्रेस करने भी, और मैं समझता हूँ कि कल्चरली एकेडमिकली अगर नौबतपुर के बच्चों को पुश किया जाए सही दिशा में तो ये अनपैरेलल अचीवमेंट कर सकते हैं, नंबर एक। नंबर दो, जिस तरह से हम लोग कहते हैं ना कि पूरे बिहार में, पूरे हिंदुस्तान में, बिहार में क्या आई ए एस ऑफिसर बहुत थे, मैं समझता हूँ कि यहाँ के बच्चे बहुत बाहर में अच्छे कर रहे हैं, जिसकी जानकारी शायद नहीं है। जब खबर आती है तब पता चलता है कि, तो मुझे लगा कि अगर अर्बन कॉलेज में सब कुछ होता है, सब सुविधा है, तो क्यों नहीं सेमी अर्बन रूरल कॉलेज में बच्चों को आप प्रमोट कीजिए, तो वो ज़्यादा एक सेटिस्फैक्शन। और मैंने वही किया, और आप देखिए पार्क में बच्चे बैठते हैं, घूमते हैं, मुझे बड़ी खुशी होती है। मैं, मेरा समय तो केवल आठ नौ महीना रह गया है, जब तक रहेंगे कार्य करते रहेंगे।
अब सर उन बच्चों के लिए जो ये भावना बना के बैठे हैं कि क्लास नहीं होता होगा कॉलेज में, जो अभी कोर्स में जिनका एडमिशन हो चुका होगा, उनके लिए हम चाहेंगे कि थोड़ा बहुत बता दें।
मैं अभी जो ऑनलाइन नामांकन हुआ, नामांकन क्लासेस चले, तो उसमें धारणा बनी बच्चों की तरफ से भी, शिक्षकों हम लोग का बहुत अच्छा है, हम लोग को ऑनलाइन ही रहने दिया जाए। ठीक है, ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं आप, अच्छी बात है, लेकिन ऑनलाइन क्लासेस में केवल आप शिक्षक को सुनते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन जो वन टू वन बच्चे जो संवाद करते हैं शिक्षक से वर्ग में, उसके आदान प्रदान में जो भावनाएं होती हैं, जो सीखने का मौका लगता है, वो ऑनलाइन से नहीं होता है। तो मैं बच्चों को हमेशा कहता आया हूँ और कहता रहूँगा कि आप आइए क्लास में, केवल वर्ग नहीं, सर्वांगीण विकास होना जरूरी है। आप डिबेट है, एलोक्यूशन है, नृत्य है, ये सब प्रोग्राम वहाँ ऑनलाइन मिलेगा। तो बच्चे आ रहे हैं, कर रहे हैं, आप ही के नौबतपुर के सब, कोई पिपलावा का है, कोई कहीं का, अच्छा प्रोग्राम दे रहे हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पहली बार महाविद्यालय कुलगीत बना है, जिसको कल आप सुनेंगे, और कुलगीत का हमारा उसका जो कंपोजिशन वो रामराज बाबू ने किया है और उसको स्वर दिया है बड़ी मेहनत करके रीना सहाय हैं अरविंद महिला कॉलेज की, वो भी कल आएंगी। अब बच्चे आज तीन महीने से प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो ईश्वर से यही मानते हैं कि जितने दिन हो मेरी मदद करे। और इन पंक्तियों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। अच्छी पंक्ति है, अंग्रेजी लेखक ने कहा है, God grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to do the things I can, and the wisdom to know the difference. हे ईश्वर, इतनी शक्ति देना कि जो नहीं कर सकते, नहीं संभव मत कराओ, लेकिन जो कर सकते उस पर शक्ति दो कि मैं कर सकूं, और ये मुझे क्षमता देना कि मैं दोनों के डिफरेंस समझ सकूं, कौन कर सकूं कौन ना कर सकूं।
बिल्कुल, इस लाइन से भी लोगों को सीखने की ज़रूरत है। और अब अंत में इस वीडियो के नौबतपुर के उन तमाम लोगों से मेरा आग्रह कि इस वीडियो को शेयर कर दे। इस वीडियो में हमने कॉलेज कैंपस का क्लिप भी डाला है, इसलिए कि आप लोग भी देखें कि कॉलेज अब कितना बदल गया है। अगर आपने इस कॉलेज में कभी पढ़ा है या फिर आपके भाई, बेटा, भतीजा कोई भी इस कॉलेज में पढ़ा है तो आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि इस कॉलेज को जो पुराना गौरवशाली जो इतिहास रहा है वो पुनः वापस लौट सके। अब इस वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। धन्यवाद।